SureShot Formula के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब का बटन दबा के सब्सक्राइब करें और घंटी को दबा के सेव करें रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए।
सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारंभम करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। ओम जय माँ सरस्वती। नमस्कार दोस्तों SureShot Formula dot com में आपका स्वागत है और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तीन जुलाई 2022 का दिन है, यानी कि रविवार का दिन है, रात के दस बजकर तीस मिनट हो रहे हैं। आप सभी का स्वागत है हमारे इस वीकेंड स्पेशल वीडियोस में। दोस्तों, बाहर हूँ मैं, अपने जहाँ पर ऑफिस है मेरा वहाँ पर नहीं हूँ, ट्रैवलिंग कर रहा हूँ। उसके बावजूद भी मेरी कोशिश है कि आप लोगों तक सही इन्फॉर्मेशन सही समय पर लेकर आऊँ, because अगर हमें चीज़ों का समय पर पता ना लगे, हम उसका लाभ ना उठा पाएँ या जो हम गलतियाँ कर रहे हैं उसे हम ना बचा पाएँ, तो फिर कुछ मतलब बनता नहीं है। और इसीलिए मैं चाहता हूं कि आप मेरे और करीब आ जाएं, आप मेरे और साथ आ जाएं और मुझे टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम चैनल है मेरा SureShot Formula फैमिली। आप लोगों के लिए आसान बनाने के लिए मैंने एक क्यूआर कोड भी दे दिया है कि आपको कुछ भी सर्च ना करना पड़े। सिंपल आप इस क्यूआर कोड को अपने कैमरे से स्कैन करें और सीधे आप हमारे चैनल पर चले जाएं, चैनल को ज्वाइन कर लें। लेकिन ज्वाइन जरूर करें, क्योंकि अगर आप चैनल ज्वाइन नहीं करेंगे तो बहुत सा इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं, वीडियोस हैं जिनके लिंक्स मैं वहाँ पे शेयर करता हूँ, अपडेट शेयर करता हूँ। कई बार हमें मार्केट में पता नहीं होता, जैसे हमारे टेलीग्राम यूज़र्स को फ्राइडे को पता लग गया था कि ये जो इंक्रीमेंट हुआ है GOLD के प्राइसेस में, जहां SILVER डाउन है, GOLD के प्राइसेस में इंटरनेशनल मार्केट डाउन होने के बावजूद भी इंक्रीमेंट क्यों हुआ। तो ये इंफॉर्मेशंस आपको वहां मिलेंगी, फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगी, बिना किसी चार्जेस के मिलेंगी। दोस्तों, इस समय एक कमोडिटी या सेट ऑफ कमोडिटीज जिसमें सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन है वो है सोने चांदी के अंदर। GOLD SILVER में सोमवार को क्या होगा, यानी कि जो 4 जुलाई का दिन है उस दिन GOLD SILVER के अंदर क्या होगा। क्या हमें ये तेजी कंटिन्यू होते हुए दिखाई देगी या यहां से हमें मार्केट में एक रिट्रेसमेंट देखने के लिए मिलेगा, एक पुल बैक देखने के लिए मिलेगा। तो ये इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। फेड में जो रेट हाइक की संभावना है उसके बारे में बताऊंगा, कौन से इंपॉर्टेंट डेटा आने वाले हैं उसके बारे में बताऊंगा। इन्फ्लेशन की हालत बहुत ख़राब है, फेड इस समय एक चीज़ सबसे प्रायोरिटी में, जबकि हाई इन्फ्लेशन कमोडिटीज़ के लिए फ़ायदेमंद होता है, GOLD SILVER के लिए स्पेशल तौर पे, तो उसमें क्या संभावनाएं हैं, यूएसडी आईएनआर इंडिया के अंदर कम से कम 10 परसेंट की बढ़त हमें यूएसडी आईएनआर की वजह से देखने के लिए मिल रही है। ग्लोबल डेटा क्या क्या आने वाले हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, और ये केवल मंडे के लिए नहीं, नेक्स्ट वीक में कौन कौन से डेटा है तो वेडनेसडे को याद रखिएगा। वेडनेसडे को इंपॉर्टेंट एक तो नॉन मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस एक्टिविटी का डेटा है शाम को साढ़े सात बजे, ये बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है। और वेडनेसडे के दिन रात को एफओएमसी के मिनट्स ऑफ मीटिंग रिलीज होंगे, तो वो एक बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है। उसमें आपको पता लगेगा कि किस तरह से डिस्कशन हुआ था, कौन किस पक्ष में था, कौन विपक्ष में था, रेट हाइक के आगे के लिए इनके क्या प्लानिंग्स हैं, ये सब आपको फाइन प्रिंट्स देखने के लिए मिलेंगे। डिसीजन कोई नहीं आएगा, डिसीजन ऑलरेडी आ चुका है, जहां पर आपको 0.75 बेसिस पॉइंट का इंक्रीमेंट देखने के लिए मिला। तो इन सब चीज़ों पे हम चर्चा करेंगे। साथ ही चर्चा करते हैं मंडे को किस तरह की ओपनिंग हमें GOLD SILVER में देखने। सबसे पहले बात कर लेते हैं GOLD में। दोस्तों, GOLD में because of news, because of rate hike, जो भी वजह हो, बट एक अच्छा ब्रेकआउट देखने के लिए मिला है। मंडे को पता लगेगा हमें कि ये ब्रेकआउट सस्टेन करेगा या फिजल आउट हो जाएगा। ये बहुत कुछ डिपेंड करेगा इंटरनेशनल मार्केट की मूवमेंट पे। इंटरनेशनल मार्केट किस तरह से मंडे को बिहेव करता है, बिकॉज इंडिया में जो ड्यूटी हाइक होनी थी हो गई, उसकी वजह से जो मूवमेंट आनी थी आ गई। अब एक बार फिर से मार्केट इंटरनेशनल मार्केट के साथ और रुपए, देखिए मेरी बात को समझिए, ये जो कवायद है ये क्यों की गई है, ये सीएडी को कम करने के लिए, जो करंट अकाउंट डेफिसिट है जो लगभग 23 बिलियन, 22-23 बिलियन के आसपास पहुंच गया, उसको कम करने के लिए की गई। ये क्यों की गई? जो रुपया दिन पर दिन गिरता जा रहा है डॉलर के अगेंस्ट में, उसको काउंटर करने के लिए की गई है। अगर ये रुपए वाली चीज़ काम कर जाती है और रुपए में हमें एक 3-4 परसेंट की मजबूती, मैं ज़्यादा नहीं बोल रहा हूँ, 76 77 तक भी रुपया आ जाता है, तो जो ये रेट हाइक हुई है ये निगेट हो जाएगी। इसीलिए मैं बार बार कह रहा हूँ बहुत कुछ डिपेंड करेगा अब इंटरनेशनल मार्केट पे और रुपए पे, जिसके लिए ये पाँच परसेंट हाइक की गई है। मंड फ्राइडे को कोई खास फर्क आता हुआ नहीं दिखाई दिया। आप देखते हैं मंडे को क्या होता है। एक रेजिस्टेंस इंपॉर्टेंट मैं मंडे के लिए आपको बताना चाहता हूं, 52,150 से 52,250 तक, ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस पॉइंट है, समझ लीजिए। ये कैंडल्स को देखिए, हवा में नहीं बोल रहा हूं, 52,155 और ये हाई देखिए कब बना है, ये 24 मार्च वाले वीक में बना है। मैं फिर बोल रहा हूं, ये देखिए, इस कैंडल को समझिए। हर चीज साक्ष्यों के साथ आपके समक्ष उपस्थित किया जाता है ताकि आप उससे ज्ञान भी ले सकें और लाभ भी ले सकें, ज्ञान भी ले सकें और लाभ भी ले सकें। अगर ये होल्ड हो जाता है तो फिर आप वापस इस तरह से एक लो देख सकते हैं।
ये देखिए जो लो बना था, ठीक है। चलिए, तो ये रेजिस्टेंस है, नियरेस्ट है, इनको ध्यान रखिए। अगर ये ब्रेक हो जाते हैं तो फिर मार्केट एक बार ऊपर की तरफ निकल जाएगी, कहीं भी कोई संदेह नहीं है, सस्टेन करेगी नहीं करेगी बात की बात है, बट ये पॉइंट अपने दिमाग में रखिए, बावन हज़ार एक सौ पचास, बावन हज़ार दो सौ पचास का वो रखिए। ऊपर में तो ये कहानी हो गई। अब हम बात कर लेते हैं नीचे में। तो नीचे सपोर्ट निकालने के लिए ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल सा एक पॉइंट निकाल लेते हैं हम, ये वाला। सबसे एक सपोर्ट हम यहाँ मान लेते हैं इसका बावन हज़ार एक सौ पचास का, और उसके नीचे हम यहाँ पकड़ लेते हैं। ये देखिए बहुत सिंपल, बावन हज़ार, पचास हज़ार, तो पचास हज़ार और यहाँ मतलब जो नियरेस्ट सपोर्ट है ये सब हैं, लेकिन इसको छोड़ दीजिए। नियरेस्ट सपोर्ट छः सात सौ पॉइंट नीचे है। अगर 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 मार्केट इस रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं कर पाई तो आप ये मान के चलिए हमें एक ठीक ठाक रिवर्सल देखने के लिए मिलेगा। ये जो न्यूज़ बेस्ड मूवमेंट है ये फिजल आउट होते हुए दिखाई देगी। GOLD पे बहुत सिंपल बात है, अग्रेसिव बाइंग मत करिए। फिर बोलता हूँ, अग्रेसिव बाइंग मत करिए जब तक ये रेजिस्टेंस क्रॉस नहीं होता। फिर बोल रहा हूँ, अग्रेसिव बाइंग मत करिए जब तक ये बावन एक सौ पचास से दो सौ पचास का रेजिस्टेंस क्रॉस नहीं होता। कुछ लोग कहते हैं उनको लेवल मैं बोलता नहीं हूँ, वो मेरे वीडियो को सुनते नहीं हैं। तो आप प्लीज़ मुझे ना बताएं कि मैं क्या बोलता हूँ क्या ना बोलता हूँ, आप वीडियो को पूरा सुनिए और देखिए मैंने वो लेवल्स बोले हैं या नहीं बोले हैं। तो ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस है मंडे के लिए। SILVER पे लेके चलते हैं संक्षेप में, बहुत कम शब्दों में SILVER के अंदर क्या संभावना है। SILVER में एक सपोर्ट पकड़ लीजिए सत्तावन हज़ार छः सौ पचास का नीचे में पहला, उसके नीचे अगर मार्केट क्लोज हो जाती है, क्लोज होने की बात कर रहा हूं, तो फिर मार्केट छप्पन हज़ार चार सौ और छप्पन हज़ार तक चली जाएगी। छप्पन हज़ार चार सौ, छप्पन हज़ार तक चली जाएगी। इंग्लिश में बोल देता हूं, fifty six, fifty seven thousand six hundred fifty के या सिक्स हंड्रेड फोर्टी के नीचे अगर डेली क्लोजिंग मिलती है तो मार्केट नीचे में fifty six thousand four hundred, fifty six thousand तक चली जाएगी। जो रिसेंट समय का लो है, जो मार्केट में कब बना था, सितंबर 2020 में, जब सतहत्तर हज़ार का हाई बना था, उसके बाद वो लो क्रिएट हुआ था। क्लियर, कोई डाउट नहीं है। चलिए, अब ये कहानी है SILVER में सपोर्ट की। रेजिस्टेंस देखिए, एक रेजिस्टेंस अगर छोटा रेजिस्टेंस पकड़ना हो तो अट्ठावन हज़ार नौ सौ यहां पे पकड़िए, ये यहाँ पे पकड़िए, ये ब्रेक हो जाता है तो एक उनसठ हज़ार नौ सौ के आसपास, और फाइनल रेजिस्टेंस पकड़ लीजिए आप यहाँ पे जिसके आगे मार्केट जा नहीं पा रही है। बस ये तीन इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस पकड़ लीजिए और जो सपोर्ट बताया है उसको पकड़ लीजिए। ओवरऑल SILVER में मुझे क्या लगता है, ये बहुत से लोगों का क्वेश्चन होगा। अभी भी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि अगर बाइंग सेफ नहीं है तो सेलिंग भी सेफ नहीं है। Neither we should be buying nor we should be selling. If you want to buy, keep very tight stop losses. Monday को मार्केट को खुलने दीजिए, बिहेव देखने दीजिए। कुछ रिकवरी हमें फ्राइडे के सेशन में रात में भी होते हुए दिखी है, चाहे मैं GOLD की बात करूं या SILVER की बात करूं। मैं आपको एक बार दिखा देता हूं कि कहानी क्या हुई है हमारी मार्केट बंद होने के बाद। तो SILVER को खोल लेते हैं और GOLD को भी खोल लेते हैं, ठीक है, सब खोल लेते हैं, सब आपको दिखा देंगे। अरे साहब, हम तो चाहते हैं हमारा हर व्यूअर इन्फॉर्म्ड हो। देखिए हमारी मार्केट कहाँ पे बंद हुई है, यहाँ पे बंद हुई है, और ये सत्रह पॉइंट अठहत्तर, मतलब बीस पॉइंट चालीस जब तोड़ दिया ना इसने, वो एक बहुत लॉन्ग टर्म सपोर्ट था यार। इंटरनेशनली अगर मैं बोलूँ so I feel a lot of weakness still there as long as as long as it is trading below twenty point eighty. अब इंग्लिश बोल गया, हिंदी बोल देता हूँ। मुझे लगता है मार्केट में अभी भी वीकनेस है जब तक ये बीस पॉइंट अस्सी के नीचे, लेकिन यहाँ पर नहीं बेचूंगा मैं, नहीं बेचूंगा यहाँ पर। अगर मुझे बेचना भी होगा ना मार्केट में तो मैं इसको बेचना पसंद करूँगा। ये देखिए, ये एक ये एक लॉन्ग टर्म सपोर्ट था, इसको मार्केट ने तोड़ दिया। फिर ये एक छोटा सा, ये ट्वेंटी पॉइंट फोर्टी मैंने आपको हमेशा बताया था, ये भी तोड़ दिया। अब क्या है, ये एक सपोर्ट लाइन है जहां पर मार्केट ने थोड़ा सा आ, इसको ऐसे ले लेते हैं, यहाँ पे एक रुकी है, आप गौर करिए। बट अगर ये ब्रेक हो जाती है ना तो फिर स्ट्रेट अवे कुछ है नहीं यार हमारे पास, यहाँ तक, यहाँ तक कुछ नहीं है। ये देखिए, तो ये एक आध डॉलर की जो गिरावट है ना वो अभी भी है, और ये नहीं टूटना चाहिए गुरु। अगर ये टूट गया तो फिर कहानी ये यहाँ तक है चाहिए, यहाँ तक और यहाँ तक। अब इंटरनेशनल पे अब यहाँ यहाँ बोलता हूँ मैं तो कई बार मुझे लगता है आप लोग समझ जाएंगे क्योंकि यहाँ पे रेफरेंस पॉइंट दिए हुए हैं। अब कुछ लोग नहीं समझ पाते तो हम क्या करें, लेकिन सपोर्ट्स अब बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स हैं, बहुत सारे सपोर्ट हैं। ये उन्नीस डॉलर के आसपास का एक सपोर्ट है, फिर ये टूट जाता है तो अठारह डॉलर चालीस सेंट के आसपास का सपोर्ट है। फिर उसके नीचे ये एक बड़ी सी रेंज है जिसमें मार्केट ने पहले कंसोलिडेट किया था। तो सपोर्ट्स बहुत सारे हैं, it won't be that easy कि मार्केट सारे सपोर्ट्स तोड़ दे। बाकी जब कुछ भी गिरने पे आता है तो आप समझ सकते हैं उसका कहीं भी कोई आ, वो नहीं होता कि वो कहाँ तक जा सकता है।
तो SILVER में ट्रेड कर रहे हैं तो इन सारे सपोर्ट्स का जो मैंने आइडेंटिफाई किया है आपके आगे, अब देखिए इसकी वैल्यू यहाँ पे आपको दिख रही होगी 19.67, 19.50, 18.99, फिर आपका 16.8 और ये 16.4। ये कुछ लेवल्स हैं जो मैंने आपके, ये वाला लेवल चला गया, इसको मैं दोबारा ले आता हूँ क्योंकि ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है यार। हाँ। अच्छा ये है तो खींचा हुआ ये है, और ये अगर ब्रेक हो जाता है फिर एक ये छोटा सा है, बट इसको मैं एक्सप्लेन करूंगा इसी के वीडियो में, let's not confuse much. But हाँ, इंटरनेशनली अगर मैं बात करूं तो वीक है until and unless it create, it will create a reversal signal. देखिए ये जब छप्पन हज़ार पिछली बार बना था तो मार्केट इक्कीस नब्बे पे थी, ये देख रहे हो आप, ये जो सितंबर 2020 में बना था, नहीं सितंबर 2020 तो ये है ना ग्यारह आठ, और ये क्या है, हाँ ये बना था, यहाँ पे लो बना था तो हमारे यहाँ छप्पन हज़ार का बन गया था। अब वहाँ से भी आप देखो दस परसेंट मार्केट नीचे है, फिर भी अभी तक मार्केट उस लो को वो नहीं कर पाई है, छू नहीं पाई है। उसकी वजह है हमारा रुपया। अब GOLD को भी थोड़ा देख लो, GOLD भी थोड़ा ऊपर ही बंद हुआ है। वीडियो थोड़ा लंबा होता है बट हाँ आप लोगों को समझ में आता है कि जो बात मैं कर रहा हूँ ना वो कनेक्ट कहाँ पर जा, जाके हो रहा है। ट्रेड में लॉस और प्रॉफिट तो ठीक है, मैं अगर ये कहूँ लॉस प्रॉफिट से मतलब नहीं है तो ये गलत होगा, बट लॉस प्रॉफिट से ज़्यादा ज़रूरी होता है उसको समझना। देखिए इसमें भी अपन कुछ सपोर्ट्स ढूंढते हैं, तो ये पॉइंट जहाँ से मार्केट वापस गई है, अब ये पॉइंट नहीं था एक्चुअल में, अगर पॉइंट था तो ये था, तो ये थोड़ा सा नीचे की तरफ गई बट सेम डे में रिकवर हो गई। इसके नीचे कहाँ पे है भाई, इसके नीचे हमें एक सपोर्ट ये दिखेगा। अब ये सपोर्ट कहाँ का है इसको समझिए आप, ब्रेकआउट से पहले का ये 2021 में 15 दिसंबर 2021 का लो है। अब अपने चार्ट पे देखें 15 दिसंबर 2021 को क्या किया था GOLD ने, 15 दिसंबर 2021, ये तो 12 दिसंबर है, ये है 29, 17, ये है 15 दिसंबर, अड़तालीस हज़ार के लेवल पे था। तो अब आप सोचिए हम 4000 ऊपर हैं। ये देखिए इससे पहले ये लो बना था हमारे यहाँ तीन दिसंबर को, तीन दिसंबर, उसके बाद चार पाँच छुट्टी थी, छः दिसंबर को मार्केट में गैप अप ओपनिंग दिखी और उस दिन का जो लो था तीन दिसंबर का वो बना था छियालीस हज़ार तीन सौ अट्ठासी का। अब यहाँ पर देखते हैं तीन दिसंबर को कहानी क्या थी। ये है उनतीस, हाँ ये देखिए यही लो था। तो ये जो सारा लोचा हुआ था ना उसके उसके बाद में ये मार्केट ने इंडियन मार्केट में लो बनाया होगा, सॉरी यूएस मार्केट में सुबह सुबह में एशियन मार्केट में, उसके बाद फिर मार्केट वहाँ से रिकवर कर गई और ये सारी कहानी रुपए। तो यहाँ पे मार्केट, यहाँ तक मार्केट समझिए आ गई है, फिर भी जो प्राइसेस है वो, तो ये एक सपोर्ट है जो कि सत्रह सौ सत्तर डॉलर के आसपास आता है, सेवनटीन हंड्रेड एंड सेवेंटी डॉलर आप याद रखिए। रिसेंट टाइम में जो लो है वो इसी के आसपास का है। ये अगर ब्रेकडाउन दे देता है, ये बहुत, ये ये कोई छोटा मोटा सपोर्ट नहीं है, ये आप नीचे में डेट देखिएगा, ये लॉन्ग टर्म सपोर्ट है। जब एक्चुअल में ब्रेकआउट आया था, ब्रेकआउट आने की शुरुआत कहां पे हुई थी, देखिए ये यहां से मार्केट चलनी शुरू हुई है और ये था जो 10 साल के ऊपर का लेवल था 1900 समथिंग का, यहां से ब्रेकआउट मिला है हमें ये इस जगह पे, और ये बहुत फास्ट हुआ है ये पूरा काम। खैर इतना डिटेल में नहीं जाते हैं, let's not get into that. इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे जहां पर मैं आपसे बात करूंगा, अभी इतना टाइम नहीं देते हैं। अभी तो वापस आते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हैं, कुछ सपोर्ट्स हैं जो मैंने आपको बताए हैं मंडे के लिए, आप उनका ध्यान रखिएगा। इसके अलावा वीकली कौन से इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस हैं, वीकली एनालिसिस क्या है, मेरी वीडियोस मैंने बना दिए हैं, डाल दिया है, आई बटन पे लिंक दे रहा हूं, उनको जाके आप देख लीजिए। और टेलीग्राम पे सारे वीडियोस डाले हुए हैं, सारे वीडियोस, सारे अपडेट्स डाले हुए हैं, तो जाइए टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। SureShot Formula family free है ये channel, free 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 channel join कर लीजिए और इसी तरह से अपना प्यार आशीर्वाद देते रहिए। जो कुछ मिलेगा वो बेस्ट मिलेगा, अपनी तरफ से बेस्ट देने की कोशिश करूंगा और आने वाले समय में और अच्छे से अच्छा कंटेंट आपके लिए लेकर आता रहूंगा। जय हिंद, वंदे मातरम।